गणतंत्र दिवस की तैयारी को लेकर आर्मी एनसीसी की रिहर्सल जोरों पर। गणतंत्रता दिवस को चार दिन ही शेष बचे हैं, जिसमें पुलिस ग्राउंड में परेड को लेकर छत्तीसगढ़ पुलिस सहित आर्मी एनसीसी की रिहर्सल जोरों पर है। वहीं विभिन्न विभागों द्वारा झांकी का भी निर्माण किया जा रहा है। पुलिस ग्राउंड में सुबह छह बजे से रिहर्सल चालू हो जाती है, जिसमें छत्तीसगढ़ आर्म्स फोर्स के साथ पुलिस की टीम महिला प्लाटून रिहर्सल करते हैं। उसके बाद आर्मी एनसीसी के बच्चे, एयर एनसीसी की लड़कियाँ व स्काउट गाइड के बच्चे भी रिहर्सल करते हैं। नेवल एनसीसी के इंस्पेक्टर भूपेंद्र सिंह चौहान ने बताया कि उनके यूनिट के कमांड अफसर कैप्टन शशिकांत देशमुख है। उनके निर्देश पर एनसीसी के बच्चों का सिलेक्शन किया गया और इनको गाइड किया जा रहा है। गणतंत्र दिवस को लेकर बच्चों में काफी जोश है। सुबह आठ बजे से दो तीन घंटे रिहर्सल करते हैं, उसके बाद शाम तीन से साढ़े पाँच बजे तक रिहर्सल किया जाता है। भूपेंद्र सिंह चौहान ने बताया कि वो खुद जेडी आर्मी विंग के स्टूडेंट्स रह चुके हैं और भारतीय नौसेना में पदस्थ हैं।
यहाँ पे साढ़े साढ़े आठ बजे से बेसिकली ड्रिल्स की शुरुआत है। और सात तारीख से ये तो पुलिस के और उसके बाद फिर
अभी उनका छत्तीसगढ़ में पोस्टिंग हुआ है। मूलतः बेमेतरा जिले से बिलोंग करने वाले भूपेंद्र का कहना है कि 14 साल के कैरियर में पहली बार छत्तीसगढ़ में परेड करने का मौका मिला है, जिससे मैं काफ़ी उत्साहित हूँ।
then महिला प्लाटून, उसके बाद हमारे एनसीसी के सो आर्मी एनसीसी, उसके बाद
छत्तीसगढ़ के बच्चे बाकी जगहों से डिसिप्लिन के मामले में ज़्यादा अच्छे हैं। वहीं एनसीसी के सीनियर कैप्टन नेत्रम आवड़े ने बताया कि उनकी टीम तीन साल से परेड में भाग ले रही है। 26 जनवरी को लेकर उनकी टीम काफी उत्साहित है और बड़े जोरों से प्रैक्टिस कर रहे हैं।
तो सुबह हम लोग दो से तीन घंटे की प्रैक्टिस करते हैं और शाम को यही तीन बजे से लेके साढ़े पाँच छः बजे तक हो जाता है। मैं भी भारतीय नौसेना से हूँ, यहाँ पे पोस्टिंग आया हूँ और नेवल एनसीसी यहाँ पे 2009 से चालू हुई थी, तो उतना ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है नेवल एनसीसी को यहाँ पे इंडक्ट हुए, पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं हमारे कॉलेजेस और स्कूल्स के बच्चे। जेडी और एसडी दोनों हैं, एसडब्ल्यू विंग भी है बट वो राजिम में है, तो वहाँ से बच्चे आने में थोड़ा सा कष्ट हो जाता है, तो आरडी रिहर्सल के लिए हम एसडब्ल्यू नहीं ले रहे हैं। हमारे यूनिट के कमांडिंग अफसर कैप्टन शशिकांत देशमुख हैं और जिनके निर्देश पे ये सब बच्चों का सिलेक्शन और इनका गाइड, उनके गाइडेंस पे इनका परेड चल रहा है।
सर हम लोग नौ तारीख से प्रैक्टिस कर रहे हैं। यस सर और अभी छब्बीस जनवरी के लिए प्रैक्टिस चल रही है एक हफ्ता बाकी है तो सर। सर सभी का प्रैक्टिस ज़ोरों पे है सब एकदम अपने दम में लगे हैं सर प्रैक्टिस के लिए तो हम भी उसी दम से प्रैक्टिस कर रहे हैं सर ज़ोर से।
कितने साल से इसमें भाग ले रहे हैं?
सर हमें तीन साल हो गया मेरा सेकंड साल है sir.
For more information, log on to www.glibs.in.